क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेष राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में बात करेंगे 31 अक्टूबर 2018 के राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका आज का बुधवार का दिन, क्या है ग्रह नक्षत्र और सितारों की चाल, क्या होगा आज के दिन आपके राशि का हाल। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग से। आज विक्रम संवत 2075 कार्तिक मास कृष्ण पक्ष सप्तमी तिथि पुष्य नक्षत्र और साध्य योग लगा हुआ है और आज बुधवार का दिन है। आज के दिन राहु काल दोपहर के 12 बजे से प्रारंभ होकर दोपहर के एक बजकर तीस मिनट तक रहने वाला है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल में किसी भी प्रकार के शुभ या नए मांगलिक कार्य को प्रारंभ नहीं करना चाहिए। इससे निश्चित रूप से आपके कार्यों में विघ्न बाधा एवं समस्याएं उत्पन्न होती हैं। आज के दिन जहां शुभ योग के कारण कुछ राशि वालों के बन सकते हैं कई जरूरी काम, तो वहीं अन्य गोचर परिणाम के कारण कुछ बातों में कुछ राशि वालों को रहना है सावधान। तो चलिए जानते हैं क्या कहता है आपका आज का राशिफल। शुरुआत करेंगे सबसे पहले मेष राशि से, फिर क्रमशः बारी-बारी से सभी राशि वालों के बारे में बात करते हुए अंतिम राशिफल मीन राशि के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जिन दर्शकों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए वो वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब लिखे हुए बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर जस्ट बगल में घंटी के आकार के बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना न भूलें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के रूप में प्राप्त हो जाए। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले मेष राशि से। मेष राशि वाले, आज भाग्य के सितारे आपके लिए चमकने वाले हैं। आज आपको कैरियर में तरक्की के नए अवसर प्राप्त होंगे, कुछ नए मार्ग भी नजर आएंगे।
आज के दिन आपको हर जगह में आपकी प्रशंसा हो सकती है। प्रेम संबंधों में मजबूती पहले के अपेक्षाकृत बहुत ही ज्यादा आने वाली है। इसके साथ ही दाम्पत्य जीवन भी आपका आज सुखमय रहेगा। आज कोई छोटा बिजनेस या कोई छोटा उद्योग शुरू करने के लिए बहुत ही उत्तम दिन रहने वाला है। घर वालों का भरपूर सहयोग आज आपको प्राप्त होगा। किसी पुराने मित्र से आज कोई मुलाकात भी हो सकती है। आज के दिन प्रेमी जोड़े भविष्य में एक साथ होने के लिए कोई योजना या कोई प्लान भी बना सकते हैं। प्रेम प्रसंग के ख्याल से आज का दिन बहुत ही उत्तम है। आज के दिन उपाय में चंदन से भगवान श्री राम का नाम लिखकर बेलपत्र में उस बेलपत्र को शिवलिंग पर चढ़ाना आपके लिए आपकी सभी समस्याओं को मुक्ति दिलाने वाला उपाय सिद्ध होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले आज आपका दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज आपको अचानक से कुछ ऐसा हासिल हो सकता है जिसका इंतजार आप बहुत दिनों से कर रहे थे। आज के दिन आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार होगा जो बहुत ही सकारात्मक विचार आपके मन में लाने वाला है। किसी बहुत बड़ी कंपनी से जुड़ने या किसी से पार्टनरशिप करने का मौका भी इस राशि के व्यापारी वर्ग को मिल सकता है। जो लोग टूर एंड ट्रेवल्स के बिजनेस से जुड़े हैं, ऐसे लोगों के बिजनेस में आज ग्रोथ मिलने की संभावना दिख रही है। आज स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका सेहत बहुत ही उत्तम रहने वाला है। कैरियर में आज आप बहुत ही तीव्र गति से आगे बढ़ेंगे। आज के दिन उपाय में गौ माता को रोटी खिलाना आपके लिए अत्यंत ही शुभकारक उपाय रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले आज आपका दिन उत्तम रहेगा। आज घर वालों के साथ अधिक से अधिक समय बिताने का मौका मिलने वाला है। बच्चों के साथ कहीं बाहर घूमने का प्लान भी आप बना सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को आज प्रमोशन के भी कुछ अच्छे अवसर मिल सकते हैं। आज नौकरी में जो लोग प्रमोशन की उम्मीद लगाए बैठे हैं, आज उन्हें कोई शुभ समाचार प्राप्त होने वाला है। आज आप किसी धार्मिक आयोजन का हिस्सा भी बन सकते हैं। कामकाजी महिलाओं को ऑफिस में उनके सीनियर से प्रोत्साहन मिलने वाला है। आज के दिन उपाय में शिवलिंग पर जल अर्पित करना आपके लिए अत्यंत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले आज आपका दिन बहुत ही सामान्य रहेगा।
किसी अनजान व्यक्ति पर जरूरत से अधिक विश्वास करना आपके लिए आपको नुकसान पहुंचाने वाला फैसला साबित होगा। इसलिए कोशिश करें किसी भी अनजान व्यक्ति पर बहुत जल्द भरोसा ना करें। इस राशि के नौकरी पेशा लोगों को आज उनके कामों में अधिक सफलता प्राप्त करने के लिए अधिक परिश्रम करने की भी जरूरत पड़ सकती है। छात्रों को पढ़ाई में आज अधिक मेहनत करना पड़ेगा। जो लोग प्लास्टिक के व्यापार से जुड़े हैं उन्हें आज बिजनेस में कुछ अच्छा मुनाफा मिल सकता है। आज के दिन आप खास करके अपने वाणी पर संयम रखें। किसी को भी बोलते समय अपने शब्दों का चयन उचित करें। प्रेमी जोड़े को आज किसी बात पर आपसी मतभेद हो सकता है। जीवन साथी के साथ रिश्तों में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। आज के दिन उपाय में किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को मसूर के दाल का दान करना आपके लिए अत्यंत शुभकारी रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले, आज आपका दिन ठीक ठाक रहने वाला है। खुद को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने की कोई योजना आप आज बना सकते हैं जिसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। कोर्ट कचहरी में फैसला आपके पक्ष में आ सकता है। किसी बड़े कानूनी सलाहकार की मदद भी आज आपको मिल सकती है। पिता के स्वास्थ्य में आ रही परेशानियों से आज आपको मुक्ति मिलने वाली है। उनके सेहत में सुधार आपको नजर आएगा। किसी भी प्रकार के आर्थिक लेन देन में आज आप सावधानी जरूर बरतें, नहीं तो कोई नुकसान हो सकता है। आज के दिन बजरंग बाण का पाठ करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। इससे लंबे समय से चली आ रही परेशानियों का अंत जरूर होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले, आज आपका दिन बहुत ही अच्छा गुजरने वाला है। आज समाज में आपके मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। किसी सामाजिक कार्यों में भी आप बढ़ चढ़कर हिस्सा ले सकते हैं। ऑफिस में आपके जूनियर आज आपसे कुछ काम सीखने के लिए भी आपके पास आ सकते हैं। प्रेमी जोड़े को आज उनके परिवार की तरफ से उनके रिश्तों को मंजूरी मिल सकती है। इस राशि के मार्केटिंग और सेल्स के फील्ड से जुड़े लोगों को अच्छे क्लाइंट मिलने के योग साफ-साफ दिख रहे हैं। आज पुराने रिश्तों में आई खटास भी खुद ब खुद दूर हो जाएगी। उपाय में भगवान श्री गणेश को लड्डू का भोग लगाना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। इससे आपके घर में सुख और समृद्धि बनी रहेगी।
अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले आज आपका दिन सामान्य रहेगा। नौकरी पेशा लोगों को कार्य क्षेत्र में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। घर वालों के साथ किसी बात को लेकर मनमुटाव हो सकता है। अपनी वाणी पर संयम रखें। इस राशि के टेक्नोलॉजी एवं IT के क्षेत्र से जुड़े लोगों को आज बिजनेस में बहुत बड़ा मुनाफा हो सकता है। लंबे समय से चली आ रही स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आज आपको दूर होगी। स्वास्थ्य में सुधार होने के योग नजर आ रहे हैं। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर कुछ आपसी मनमुटाव हो सकता है। प्रेमी जोड़ों के लिए आज का दिन उत्तम रहेगा। आज के दिन उपाय में बजरंग बली को नारियल चढ़ाना आपके लिए शुभ रहेगा। इससे आपके व्यापार में आपको बहुत ही अधिक तरक्की मिलेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले आज आपका दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज छोटी-छोटी बातों में आप कुछ नई खुशी तलाश लेंगे। मन आज आपका बहुत ही शांतचित्त रहने वाला है। प्रॉपर्टी से संबंधित कार्य जैसे कि जमीन जायदाद के मामलों में आज आप जो भी फैसला लेते हैं वह आपके पक्ष में रहेगा। आज के दिन कोई विरोधी भी आपसे दोस्ती का हाथ बढ़ा सकता है। हर कोई आज आपके टैलेंट को एक्सेप्ट करेगा ही करेगा। हर कोई आपके कला, आपकी क्षमता का लोहा जरूर मानेगा। जो लोग संगीत गायन या वादन के क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें किसी बड़ी जगह परफॉर्मेंस करने का मौका मिल सकता है तथा उन्हें आज कोई पुरस्कार से सम्मानित भी किया जा सकता है। पार्टनर के साथ आज डिनर पर जाने का अवसर प्राप्त होगा। आज के दिन उपाय में भगवान श्री गणेश को दुर्वा चढ़ाना आपके लिए शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वाले आज आपका दिन आपके आशा से अधिक अच्छा रहने वाला है। आज आप जिस काम में भी हाथ डालेंगे वहां सफलता आपके कदम चूमेगी। आपको बड़े भाई या पिता का सहयोग भी प्राप्त होगा। आपका हमेशा से सच्चाई के रास्ते पे चलना ही आपकी सबसे बड़ी खूबी आज बनकर निखर कर सामने आएगी, जो हर किसी को प्रभावित करने वाला है। इस राशि के जो लोग बेरोजगार हैं, काफी दिनों से नौकरी की तलाश में हैं, आज उनकी संभावनाएं पूरी हो जाएगी। किसी अच्छी कंपनी से आपको जॉब के ऑफर मिल सकते हैं। किस्मत का हर कदम पर साथ मिलेगा। जीवन साथी एवं प्रेमी जोड़े आज बहुत रोमांटिक रहने वाले हैं तथा आज के दिन आप कुछ निजी पल के साथ भौतिक सुखों को भी प्राप्त करेंगे।
आज के दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन कराने से आपको खूब तरक्की मिलेगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वाले, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। आज आपको कार्यक्षेत्र में पहले से अधिक परिश्रम करना पड़ सकता है। भावनात्मक संतुलन बनाने की कोशिश में आप सफल रहेंगे। जो लोग सोने या चांदी के व्यापार से जुड़े हैं, आज उन्हें विशेष रूप से सतर्कता बरतने की जरूरत है। किसी भी निवेश को करने से पहले अच्छी तरीके से जांच एवं परख लें, नहीं तो कोई बहुत बड़ा आर्थिक नुकसान हो सकता है। आज घर के आसपास किसी सामाजिक समारोह का हिस्सा भी आप बन सकते हैं। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर आपस में कोई मनमुटाव या तनाव हो सकता है। आज के दिन आप अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान दें। उनके स्वास्थ्य कुछ नरम होने के संकेत दिख रहे हैं। आज के दिन उपाय में घर से निकलने से पहले हनुमान जी का पूजन करना और हनुमान चालीसा का पाठ करना ना भूलें। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले, आज आपका दिन बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आज आपकी कलात्मक क्षमता का विकास होगा। जिन दंपतियों को अब तक संतान सुख की प्राप्ति नहीं हुई है, उन्हें इनसे जुड़ी कोई गुड न्यूज मिल सकती है। अगर आप कॉस्मेटिक के बिजनेस से जुड़े हैं या करना चाह रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए उत्तम है। इस राशि के वकीलों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा गुजरने वाला है। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। पारिवारिक जीवन सुखमय रहने वाला है। इस राशि के न्यू मैरिडियल कपल आज भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए एक साथ एकांत में कुछ पल गुजार सकते हैं। आज के दिन प्रातःकाल सूर्य नमस्कार करना आपके पूरे दिन को सुखमय बना देगा। अब आइए बात करते हैं काल पुरुष की अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वाले, आज आपका दिन मिला जुला रहने वाला है। धन से संबंधी कुछ परेशानी आ सकती है, लेकिन आप अपने बुद्धिमत्ता से उसका हल निकालने में पूरी तरीके से सफल रहेंगे। आज उधार दिए हुए पैसे को मांगने के लिए किसी से भी अधिक उलझने का प्रयास ना करें, बल्कि उन्हें प्यार से समझाने का प्रयास करते हैं तो आपके पैसे वापस मिलने के योग देख रहे हैं। घर वालों के साथ शॉपिंग पर भी जाने का प्लान आप बना सकते हैं। खुद को सफल बनाने की राह में आज आप जो भी फैसला लेंगे वो कारगर सिद्ध होगा। वाहन चलाते समय आज आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। जब तक जरूरी ना हो तो कोशिश करें आज के दिन वाहन का उपयोग ना करें।
आज के दिन उपाय में भगवान सूर्यदेव को लाल चंदन और लाल पुष्प मिलाकर जल चढ़ाएं। इससे आपके ऊपर आने वाली सभी बाधाएं भगवान सूर्य दूर कर देंगे। तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका आज का राशिफल। इसी प्रकार से ज्योतिष धर्म से जुड़ी अनेक महत्वपूर्ण रहस्यपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
एवं।
सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे देखें लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। फिर मुलाकात होगी आप सभी दर्शकों से अगले कार्यक्रम में। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।